हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सभी उमीद करते हैं आप सभी बेतर होंगे और आपके पढ़ाए भी बढ़िया डंक से सांदार डंक से चल रही होगी आज से हम लोग इस्टार्ट कर रहे हैं एक दस मिनिट की सीरीज जहां पर हम डिसकस करेंगे एडवांस मैथ की बढ़िया की बारे में कि लाइन एंगल की जितने भी पॉइंट है वो सारे पॉइंट आपको यहां पर देखने को मिलेंगे ठीक है तो एडवांस मैथ की बूस्टर सीरीज है जिसने भी अभी तक नहीं पढ़ा एडवांस मैथ उसके लिए बढ़िया होगा और जिसने पढ़ा हुआ है उसके लिए तो बढ़ी और बेतरी होने वाला है ठीक है बाई एडवांस मैथ और एडवांस मैथ बूस्टर यह 25 परसेंट आफ चल ला है यह कोड आपके सामने कभी भी अनकाडमी पर कोई कोई कोर्स पर चेर्ज करना हो तो आप हमारा कोड यूज कर सकते हो 25 परसेंट आपको आप मिलने वाला है यह अपनी क्लास की टाइमिंग है सुबह साड़े चेवजे अनकाडमी एप पर आठ बजे इसी यूट्यूब चैनल पर अनकाडमी इंज धनुस पर फिर 6 पीम पर एडवांस मैथ रिवीजन करवाते हैं अनकाडमी एप और 8 बजे अनकाडमी दिखा देंगे कैसे आते हैं कुछ प्रोपर्टी जो आपको जाननी चाहिए वह क्या है कि सर कभी भी अगर थीटा जो है ना थीटा 90 डिग्री से छोटा है 90 डिग्री से कम है तो हम कहते हैं इसको सर एक्ट्यूट एंगल यह नियून कोड कहते हैं थीटा की वैल्लिगर 90 ड अधिक हो लेकिन एक स्वस्थी से कम हो इस कंडिशन में हम इसको कहते हैं और यह अधिकपोर इसके साथ यह थोड़ा और आगे बढ़ें कि जब सर अपने पास एक इस च्रीट लाइन हो एक क्या हो यह स्ट्रेट लाइन हो और उस पर एक एंगल बना है कंप्लीट इसको कहत इसको कहते हैं सदल को इसके साथ कभी भी अपने पास ऐसा अगर आपको एंगल देखने को मिलता है कि जैसे हमने देखा कि क्लॉक वाइज जैसे घूम गया है तो हमने कहा से यह उपर वाला जो एंगल बनेगा ना यह 180 से तो ज्यादा होगा लेकिन 360 से कम होगा इस एंगल को क कहते हैं सर अगर कभी एंगल 360 डिगरी का बनता है जिसको हम complete एंगल कहते हो पूड कोड कहते हैं ठीक है क्योंकि 360 से ज्यादा फिर जब भी एंगल बनेगा तो फिर वह कहीं न कहीं 360 का ही multiple होगा और ऐसी बनता चला जाता है ठीक है वाई तो पूड एंग और या complete एंगल हम एक ही triangle के अंदर एक ही angle में मतलब एक तो एंगल alpha हो गया बीटा हो गया एक में ही दोनों तो जब भी अगर दोनों angle को sum करने पर 90 डिगरी आ जाये ना तो हम कहते हैं इसको complimentary angle या फिर पूरा code कहते हैं यह आपको ध्यान रखना है कि कभी भी question में complimentary angle यह पूरा code की बात कहें हैं कि sir तो उसका मतलब यही है कि 90 डिग्री और 90 डिग्री कर कभी यह ऐसा आपको दिख जाये कि sir alpha और बीटा चाहें दो अलग-अलग एंगल हो या फिर एक में ही दो एंगल हो alpha और बीटा और दोनों को sum करने पर अगर 180 डिग्री आ रहा हो इसको कहते हैं सप्लिमेंटरी अगल यह समपूरा कोड कहते हैं लोग ठीक है बाई अ एंगल यह समपूरा कोड उमीद करते हैं यहां तक आपको लाइन है तो हम कहेंगे angle AOP और angle जो है ना BOP ये दोणो जो है ना ये आसन फोड होगे address होगे ये हम कह सकते हैं जब बीच में common Line हो और ये P जो है ना ये Common Line हो common Line है ठीक है तोड़ा सवर आगे अगर बढ़ें तब हम आपको कुछ property यहां पर जैसे आप लिख सकते हो कि दो लाइन ऐसी खीची हुई है और बीच से एक लाइन अपने पास यहाँ पर पर्पेंडिकुलर ऐसा यहाँ यहाँ पर है हम कहते हैं सर अगर एक दो तीन चार तो कुछ प्रोपर्टी है जो आप को जाननी चाहिए तो फटा फट से हम लिखेंगे आप लोग कहते हैं सर संगत कोड और संगत कोड देखो दो चीज़ा आप जादखना पहले तुम्हां को करेस्पॉंडिंग अंगल बताते कौन कौन से तो आपको यह वाला एक हो गया और पांच हो गया आपको तर एंगल वन एंड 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 फाइप दूसरा तर एंड टू ए कितना एंगल 6 तीजसरा से अंगल 4 एंड एंगल 8 और फोल्ट से कितना हो गया एंगल 4 एंड 3 और एंगल से वेन हो गया इसके साथ ही अगर बात करें दूसरा पॉइंट स्थर अल्टरनेट एंगल alternate angle या पिर आप इसको कहते हो एकांतर code ठीक है एकांतर code की कभी भी आप अगर alternate angle की बात करोगे तो 3 और 5 आपके हो गई है alternate है यह angle 3 और angle 5 अभी इसकी property और हम आपको दिखाते है मजा आ जाएगा आपको पढ़के यह चीजे 4 और 6 हो गया इसके साथ एक अपने पास बच गया internal angle, internal angle और internal angle इस तर आंतरी code और आंतरी code अजिए बता क्या रहे हो अभी हम आपको नाम बता रहे है इनके अभी इनका property बताते हैं क्या होते है तो आपको यह अपने पास होगे 3 और 6 हो गया तर यह 4 और 5 जो होगे यह अपने पास क्या होगे अंतरी का एंगल होगे और यह अपने पास internal angle होगे यह दो एंगल और आगे बढ़ें सर तो अगर हम एक line बना देते हैं यहाँ पर अगर ध्यान दो सर आपने एक line खीच दिए सी सीदी सीदी एक और लाइन खीच दी दो लाइन खीचा दोनों के आप पैरलर लाइन है यह दोनों लाइन के आप पैरलर लाइन है और इस पर एक line हमने खीच दी 1,2,3,4,5,6,7,8 लिख दिया तो हमने कहाँ चलो सर अब इसकी property देखते हैं और इसकी property यहाँ पर हम लोग देखने की courses करते हैं तो जब भी ऐसे question आएगा ना तो पहला हमने आपको जो बताया था कि सर corresponding angle और corresponding angle अब देखो भाई फिर से corresponding angle या फिर अगर हम बात करें सर संगत कोड की और संगत कोड की तो यह जो है न यह बराबर होते हैं सर जैसे हम आपने कहा कि सर angle 1 है यह angle 5 के बराबर होगा दोनों कमान समान होगा और angle 2 जो है न वो बराबर होगा angle 6 के तो एंगल 4 जो है न यह बराबर होगा angle 8 के और angle जो अपने पास 3 है न यह बराबर होगा एक आंतर कोड की बात करें यह क्या होता है जैसर आंटरिनीट कौणt से उगए आपको आपको पांच हो गया तीन और बराबर पांच हो गया चार और बराबर किसके हो गया छे हो गया तो यह भाई बराबर होते हैं और बराबर होते हैं पर थर्ड पॉइंट अगर हम बात करें इंटीर एंगल या हम इसको क्या बोलते हैं तो आपको इंटीर एंगल या फिर क्या होता है अंता कोड जो sum होगा ना 3 होगया हमेशा उ हमेशा इनका sum ढोगा ना वो किसके बराबर है पाय้गा 2000 आप 100C की रे उसे 4 और 5 हो गया चालों 5 हो गया तो इसका sum हमेसा और हमेसा किसके बराबर आएगा, 100C की आएगा और पढ़ाया जाएगा वह हम आपको 10 मिनट में बता रहे हैं कि लाइन एंड एंड एंगल है कितना और ऐसी 10-10 मिनट के वीडियो में हम पूरा आपको जोमेटरी पढ़ा देंगे आप देखना मज़ा आ जाएगा आपको और आपके नंबर आने स्टार्ट हो जाएंगे यह आप किया आपको आई हथा करопो सबकरे सो करें इसार रहे हैए आगर प्लावर और ईयूंगे तो हमेशा आप कहना कि सर पी और क्यू अपॉन कितना क्यू और र हमेशा और हमेशा बराबर होगा एस और टी और यूटी ठीक है यह रेशियो जो हुनता है ना सर यह बराबर होता है बराबर होता है हमेशा और हमेशा यह बराबर होता है जब भी तीनों लाइन क्यों पैरलल हो अब यह यह question देखो आपके सामने कई सारे हैं question अगर आप करना चाहते हो तो यह question आपको मिल जाएंगे PDF इसका हम आपको देदेंगे यह question बढ़ी हो और भेतिजिन से हमने इसके लिए डाले हुए है लाइन और एंगल के यह आपको question मिल जाएंगे आप लोग PDF मिल जाएगा ठीक है टेलिग्राम जॉइन कर लेना कोई दिक्कत समझते हो कमेंट करके बताना और ज्यादा ज्यादा लोगों तो क्या शेयर करना जिससे ज्यादा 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 लोग जूड़ सके चले एक question स कहना इंटीर एंगल कर समझ होता है ना वह एकस्टीर के बराबर होता है गर यह थीटा है और यह एकस है तो थीटा प्लस एकस आजाएगा यह बाहर वारा एंगल हमने कहां सब्सक्राइब कर सकते हो यह आप सभी के लिए कि आप सभी लोग solve करना और बताना कैसे question है और यह जरूर बताना कैसी लगी क्लास आपको 10 मिनट का यह वीडियो बढ़िया रहेगा क्या आपके लिए helpful रहेगा क्या यह भी आप लोग कमेंट करके जरूर बताना ठीक है वाई तो मिलते हैं अगले और बढ़िया से सांदार से वीडियो के साथ तो आज के लिए इतना ही ओके वाई थैंक यू